अगर आपकी शादी को एक साल से ज़्यादा अरसा बीत चुका है और आप अभी तक औलाद जैसी नेमत से महरूम हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अहम है। मैं हूं homeopathic डॉक्टर हक नवाज शाहिद और आप देख रहे हैं ZUNARA TV. अगर आपने अभी तक ZUNARA TV को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी हल्का सा पुश कर दें। इंशाअल्लाह आपका ये फ़ैसला आपके लिए और आपके ख़ानदान के लिए मुफीद साबित होगा। आज के लेक्चर का जो मौजू है वो है male infertility, मर्दाना बांझपन। मर्दाना बांझपन की वजह से अगर मर्द बांझ मर्द में बांझपन है तो वो जोड़ा जो है मियाँ बीवी वो दोनों औलाद से महरूम होते हैं। अगर औरत बांझ है तो फिर भी वो औलाद जैसी नेमत से दोनों महरूम रहते हैं। आपसे गुजारिश है कि आप इस चीज़ को शर्म महसूस ना करें। अगर आप में बांझपन है, अगर आप औलाद, आपके घर में औलाद पैदा नहीं हो रही तो सिर्फ बीवी का ही इलाज ना कराएं, उसके सिर्फ उसी के ना टेस्ट कराते रहें, अपने भी टेस्ट करवाएं। मैं भी आप में भी कोई नुक्स हो। तो अब आते हैं male infertility जो हमारा मौजू है। इनफर्टिलिटी क्या किस वजह से पैदा होती है? इसकी कई वजूहात हैं। मसलन अगर आप गर्मी में काम करते हैं, ड्राइविंग करते हैं, कोई बड़ी गाड़ी, ट्रक वगैरह, ट्रेलर वगैरह, इस किस्म की जो गाड़ी या बस वगैरह चलाते हैं तो वहाँ इंजन की हीट होती है।
उसकी वजह से भी आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आप कुकिंग के शौकीन हैं, किचन में ज़्यादा टाइम रहते हैं, तो इसकी वजह से भी आप में ये इनफर्टिलिटी, ये जो टेस्ट, ये जो हैं हार्मोन्स, ये जो है ना दूसरा ये sperm, ये डेड हो जाते हैं या मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाते हैं, डेड हो जाते हैं या वो वीक हो जाते हैं या कम हो जाते हैं। क्योंकि जो टेस्टीज होते हैं उनका टेम्परेचर, उनको टेम्परेचर जो है, जो बॉडी नॉर्मल आम बॉडी पूरे जिस्म से टेम्परेचर उनका एक दर्जे, एक सेंटी दर्जे, एक सेंटीग्रेड दर्जे जो है वो एक कम रहता है, उस पे ये सही काम करते हैं। अगर वो ज़्यादा गर्मी में बंदा चला जाए, ये सीट पे बैठने से, ड्राइविंग सीट वगैरह यहाँ ज़्यादा हीट होती है, तो उसकी वजह से sperm डेड हो जाते हैं। उसकी वजह से ये टेस्ट टेस्टीज जो हैं ये काम करना छोड़ जाते हैं, ये sperm बनाना ही छोड़ जाते हैं, सेमन बनाने भी छोड़ जाते हैं। दूसरी जो वजह है, अगर आप लैपटॉप, आपको आदत है कि लैपटॉप आप गोद में रख के काम करते हैं तो वो भी गर्म हो जाता है, उसकी वजह से भी आपको ये मर्दाना बांझपन पैदा हो सकता है। अगर ये ये आदत आपकी है तो आप इस आदत को ख़त्म करें तो इससे भी आप ठीक हो सकते हैं। अगर आपका कभी हर्निया वगैरह का ऑपरेशन हुआ है तो वो भी आ, male infertility का सबब बन सकता है, वो भी आपको चेक कराना चाहिए। अगर किसी मेल को तेरह साल से ज़्यादा उम्र में मम्स हुए हैं, मम्स जो आम ज़बान में कनपेड़े कहते हैं, अगर वो हुए हैं तो उनकी वजह से भी ये मर्ज़ पैदा हो सकता है। Hormonal abnormality, hormones, pituitary gland या टेस्टोस्टेरोन के जो अबनॉर्मेलिटी हो जाती है, ये इम्बैलेंस हो जाता है, उनका बैलेंस नहीं रहता, तो उसकी वजह से भी ये हार्मोन्स कम पैदा होते हैं, उसकी वजह से भी male infertility पैदा हो जाती है। प्रीमेच्योर एजुकेशन, जिसको आम ज़बान में सूरत इंजाल कहते हैं, अगर वो है तो वो भी सबब बन सकता है। उसके अलावा वेरिकोसिस एक बीमारी है, उसमें वेरिकोसेल एक बीमारी है, उसमें भी ये जो टेस्टीज़ होते हैं उनके ऊपर जो खून की नालियाँ होते हैं उनमें स्वेलिंग हो जाती है, उसकी वजह से भी ये इनफर्टिलिटी पैदा हो जाती है। हाइड्रोसिल, टेस्टीज़ में पानी पड़ जाना, इसकी वजह से भी हो जाता है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन, इसकी वजह से भी अगर आपको जमा के वक़्त पीनस में सख्ती नहीं होती तो उसकी वजह से भी ये हो जाता है। जो सेमन की क्वांटिटी है वो भी अगर कम है तो उसकी वजह से भी हो जाता है। सेमन जो है वो, वो कम अज़ कम टू से थ्री एम एल होना चाहिए एक दफ़ा अंजाल होने से। जो sperm की जो मिकदार है पर एम एल वो 200 मिलियन पर मिलीलीटर से लेके 1500 मिलियन तक होनी चाहिए। अगर 1500 मिलियन पर मिलीलीटर sperm की तादाद नहीं है, इससे कम है, तो oligospermia इसको कहते हैं। ये भी काबिल इलाज है। अगर बिल्कुल ही सेमन में sperm नहीं है, बिल्कुल ही नील है, तो उसको एजोस्पर्मा बोलते हैं। ये भी काबिल इलाज है। अब इसकी वजूहात देखनी होती हैं कि क्या वजह है, किस वजह से ये हार्म sperm जो हैं वो कम हो गए हैं। मोटाइल जो sperm है ना वो कम अज़ कम चालीस परसेंट होने चाहिए। कंसीव करने के लिए चालीस परसेंट कम अज़ कम ये मोटाइल होने चाहिए, ज़िंदा रहने होने चाहिए।
चालीस परसेंट में से ही कोई एक sperm जो है वो एग को फर्टाइल करेगा। तो ये जो male infertility है, इसका Homeopathic में कामयाब इलाज है। मैंने कई मरीज़ों का इलाज किया है, अब वो साहिब औलाद हैं। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको चंद एक मेडिसिन बता दूंगा, आप वो इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह उससे आपका ये मसला हल हो जाएगा। तो आपने सबसे पहले ये मेडिसिन है डैमियाना, ये आपने मदर टिंचर ले लेना है बीस एम एल। उसके बाद आपने एसिड फास, ये मैं आपको दिखा देता हूँ, एसिड फास ये आपने लेना है बीस एम एल। उसके बाद है जिनसिंग, ये भी आपने बीस एम एल लेना है। ये ये योहिम्बिनियम है। ये अगर आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन है तो ये इसके लिए भी काम आएगी और इनफर्टिलिटी के भी के लिए भी ये बहुत मुफीद है। आपने इनको एक साफ़ सुथरी बोतल में, शीशे की बोतल में जो साफ़ सुथरी धुली हुई हो, स्टरलाइज हो, उसमें इनको तीनों चारों को मिक्स कर लेना है। उसके बाद आपने इनको मिक्स करने के बाद अच्छी तरह हिला के रख लेना है। इसके आपने लेने हैं दस कतरे सुबह दोपहर शाम तीन टाइम, एक कप नीम गर्म पानी में मिला के और छोटे छोटे घूंट लेके आपने खाली मैदा पीना है। ये खाने से आधा घंटा पहले और इसके बाद आधा घंटा आपने कुछ भी नहीं खाना। ये treatment उन लोगों के लिए है जिनके फीमेल भी ठीक होती है और मेल भी ठीक होता है। मेल में थोड़ा नुक्स होता है, कुछ oligospermia होता है, तो ये है उनके लिए। इसके साथ आपने सिलीनियम थ्री एक्स भी इस्तेमाल करनी है, वो भी आपने दो दो गोलियां सुबह दोपहर शाम लेनी है, ये उनके लिए है। अगर आपको कोई ज़्यादा मसला है तो आपको अपने नज़दीकी homeopathic क्वालिफाइड homeopathic डॉक्टर से राब्ता करके उससे अपनी इलामात के मुताबिक अपनी पूरी उसको हिस्ट्री देनी है, उसके मुताबिक ही वो आपको सही दवाई तजवीज़ करेंगे। या फिर आप मेरी वीडियो के में आखिर में कमेंट दे के तो वहाँ भी मेरे से भी पूछ सकते हैं। मैं अपना वीडियो के आखिर में अपना व्हाट्सएप नंबर दे दूँगा, आप मेरे से कॉल करके बात कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह आपकी सही रहनुमाई कर दूँगा, मैं आपको मेडिसिन बता दूँगा, आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं।